नमस्कार दोस्तों, आपका channel R K one zero five में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर से एक आ, समान त्रिभुज विधि आपके सामने लेके आया हूँ, जिसके अंदर अपने मानचित्रों को क्या करेंगे, आज लघुकरण करेंगे। कल हमने इस पे क्या है, विवर्धन किया था, मानचित्रों का विवर्धन किया था, जिसमें समान त्रिभुज विधि की सहायता से हमने उस नदी के आकार को क्या कर दिया था, विवर्धित कर दिया था। लेकिन आज इसी विधि के यानी सिमिलर triangular method के आधार पर अपने मानचित्र को यानी नदी को क्या करेंगे, उसके वास्तविक आकार से लघुकृत करेंगे। तो एक उदाहरण आपके सामने, निरूपक भिन्न एक अनुपात चार लाख पर बने किसी नदी के मानचित्र का एक अनुपात सात लाख निरूपक भिन्न पर समान त्रिभुज विधि की सहायता से लघुकरण कीजिए। अब इसमें क्या करना है अपने को, देखिए ये हर चार लाख है, यहाँ पर हर क्या है, सात लाख है। मैंने बताया था कि हर की संख्या जैसे ही बढ़ेगी मानचित्र अपने आकार में क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। तो अब देखिए लघुकृत अपने हल करते हैं, यहाँ पे इसको ले लेते हैं हल। लघुकृत नदी की अनुपात रेखा, यानी कि जो वास्तविक आकार की नदी है, जो अपने वास्तविक मूल आकार के अंदर है, पुरानी मापनी पर बनी है, उसका तो जो रेखा है वो अलग होगी, लेकिन इस लघुकृत जो नदी है उसकी अनुपात रेखा कौन सी होगी। तो देखिए नई मापनी बटा पुरानी मापनी, तो बना हुआ है किस पे, एक अनुपात चार लाख पे, यानी ये पुराना है। बनाना है निरूपक भिन्न पर समान त्रिभुज विधि के लघुकरण करना है, तो ये क्या है, एक अनुपात सात लाख। तो नई मापनी एक अनुपात सात लाख, पुरानी मापनी एक अनुपात चार लाख, तो ये एक अनुपात सात लाख, एक अनुपात चार लाख, ये इसके बटा में आ जाएगा। अब एक बटा में सात लाख इसको सामने लेके आएंगे तो बीच में क्रॉस का निशान, इंटू का निशान और ऊपर चार लाख बटा में एक, एक से एक कटेगा, पाँच जीरो से पाँच जीरो कटेंगे, तो ये आंसर चार बटा सात आपके सामने रहेगा। इसके बाद में अगर ये कटता है तो इसे काट लीजिए, लेकिन पॉइंटों में आंसर नहीं आना चाहिए। अब अपने को ये चार बटा सात सामने दिखाई दे रहा है, यानी कि क्या करना है, लघुकरण करना है। तो वास्तविक आकार कौन सा होगा, सात वाला, छोटा जो रूप होगा वो चार वाली रेखा पे बनेगा। तो अनुपात रेखा अपनी चार बटा सात आई है। नोट, एक नोट डाल दिया हमने, नदी का चार बटा सात पर लघुकरण करना है, बता दिया वैसे ही, ठीक है। तो अपने चलते हैं, एक नदी को पहले से ही मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई नदी बनी हुई है, ठीक है। अब इस नदी का यहाँ से लेकर यहाँ तक कोई भी हिस्सा हमने क्या करना है, इसका लघुकृत करना है। तो ये नदी का रूप आपके सामने मैंने बना दिया है फ़िलहाल। अब बाकी काम अपने कर लेते हैं स्केच से, मार्कर से। अब ये देखो कि इसको आंसर क्या आया था? आंसर आया था अपना चार बटा सात। तो ये सात वाली है तो अपने को इस पर क्या बनाना है? सात। तो थोड़ा नदी जो है उस टाइप से बनाना आप कि उसके ऊपर भी स्पेस थोड़ा खाली रह जाए। तो ये आपके सामने जो नदी है, मैंने इसके इधर स्पेस नहीं छोड़ा था, तो इस तरफ़ स्पेस काफ़ी था, तो मैंने सोचा कि इसको इस प्रकार से बना लेते हैं। अभी तक डायग्राम सीट की बॉर्डर लाइन नहीं है, ऊपर हेडिंग का पता नहीं है, तो अपने कोई साइड भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसके अंदर मैं इसको पहले सात वाली पे पॉइंट लगा लेता हूँ। तो मैं इस पर ये एक रेखा खींचता हूँ लगभग दस सेमी, जिसमें प्रत्येक एक एक सेमी पे निशान लगाता हूँ। इस बात का मैंने पहले ही ध्यान रख लिया कि आंसर क्या आया था, चार बटा सात। तो ये सातवां पॉइंट इसकी रेखा इस नदी के बिल्कुल क्या है, सेंटर में जाएगी। अब देखिए यहाँ से इसकी चौड़ाई रख लेते हैं, चाहे तो आप इसको तीन सेमी रख लो, चाहे इसको चार सेमी रख लो। तो तीन रखा है मैंने, तीन इस तरफ और तीन इस तरफ, एक एक सेमी पे निशान लगा दिए हैं। चाहो तो आप इसको मिला भी सकते हो। अगर आपको ये निशान यहाँ से दिखाई दे रहे हैं तो इनको यहाँ से आप प्रत्येक को मिला भी दोगे। इस बात का ध्यान रखें, ये गलती हुई है मुझसे थोड़ी। आप बिल्कुल अंतिम सिरे से ही इसको मिलाना। तो मैंने इसके अंतिम सिरे से इसको मिला दिया है। नदी का ये हिस्सा अभी तक इसमें मैच नहीं किया है, तो मैं इसको यहाँ तक, ताकि पता लगे ना कि नदी से बाहर कहीं से भी आ जा रही है। जो हिस्सा इससे बाहर रह गया इसको मैं यहाँ से मिटा देता हूँ। ये क्या है कि इससे बाहर चला गया था। इसके अंदर अंदर के हिस्से को अपने क्या कर सकते हैं, लघु करते या विवर्धित कर सकते हैं। अब इस रेखा के बिल्कुल समांतर ऊपर की तरफ मैं यहाँ पर भी एक रेखा खींच देता हूँ।
ये रेखा कौन सी है? ये रेखा सात वाली है और एक चार पे भी, सात के ये छः है, पाँच है, ये चार है, तो इस चार पर भी एक क्षैतिज रेखा खींच देते हैं। बाकी रेखाएँ अपने पेंसिल से बाद में खींच देंगे, एक बार ये ज़रूरी रेखाएँ खींच दी है मैंने। तो यहाँ पर आपने देखना है कि ये इस पर लिख सकते हो आप, इस तरफ लिख दीजिए एक, तो ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सॉरी ये जीरो, ऊपर जीरो आएगा यहाँ पे, यहाँ पर एक, यहाँ पर दो, ये अपना तीन होगा, ये अपना चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ, ये नौ और ये दस। तो सबसे ऊपर जो है पहली रेखा नहीं आएगी, जीरो होगा, शून्य होगा, मैंने यहाँ गलती से एक लिख लिया, तो एक आप यहाँ पे लिखोगे पहले के सामने। आप पेंसिल से ये सारी सारी रेखाएं आप खींच सकते हो, हालांकि ये रेखाएं इसमें काम नहीं आने वाली है, लेकिन फिर भी आप इसको कंप्लीट कर दीजिए, इसमें कोई ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ये रेखाएं मैंने यहाँ पर खींच दी है। अब देखिए सात पे बनी हुई नदी को चार पे लघुकृत करना है। आंसर अपना क्या था, सात बटा मतलब चार बटा सात, तो ये सात पे तो बनी है और इसको क्या करना है, इसी रेसो के अंदर चार वाले के अंदर क्या कर देना है, छोटा करना है। देखना यहाँ पर है कि ये किस प्रकार से यहाँ से चार के नीचे से इस तरफ यहाँ स्टार्ट हुई है। मैं इसके ऊपर की तरफ ये दो लाइनें खींच देता हूँ, तो ये पहली लाइन यहाँ पे टर्न हो गई है, इसमें से यहाँ से क्रॉस और फिर इसके साथ में ऊपर चली है कुछ दूसरी रेखा में, इस पर वापस नीचे की तरफ, फिर ऊपर उठी है और ये यहाँ पर थोड़ा टर्न होके नुकीला हिस्सा और फिर वापस यहाँ नीचे की तरफ उतर कर इसमें कॉलम में और फिर ऊपर की तरफ बाहर गई है। दूसरी रेखा भी आप यहाँ से, ये इसमें से क्रॉस नहीं हुई है, ये नदी का दूसरा किनारा है, ध्यान रखिएगा, और ये मैंने यहाँ पर ये बना दिया है। अब आप देखेंगे कि ये इसका रूप बिल्कुल यहाँ पर क्या है, निरूपित हो चुका है। तो आप एक विस्तृत बड़ी नदी थी, उसके आकार को मतलब आकार वही है, बस एक रेसो के अंदर, एक मापनी के अंदर, जैसे ही एक अनुपात जो चार लाख है, एक अनुपात चार लाख ये है जो मूल मानचित्र है, तो यहाँ पे अपने लिख लेते हैं एक अनुपात चार लाख। ये रिवर कौन सी है? ओरिजिनल रिवर। यहाँ पर ये क्या है? एक अनुपात सात लाख। ये रिवर कौन सी है? रेड्यूस, रेड्यूस रिवर। अब आप इसके ऊपर यहाँ पर हेडिंग लिख सकते हो। क्या लिखेंगे आप? सिमिलर triangular angular method. या अगर यहाँ पे आप ट्रायंगल लिखोगे तो आपको ये लिखना पड़ेगा T R I A N G L E, ठीक है। सिंपल triangle method आप ये लिखिएगा, simple sorry sorry similar triangle method. तो आपका ये डायग्राम शीट पूरा कंप्लीट हो जाएगा। आप टोटल ये नदी जो है इसके बाद में अब आप इसको फिर जो है ब्लैक पेन से कंप्लीट कर दीजिएगा। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों बताइएगा कमेंट करके, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।